जैश्री महाकाल, जैश्री महांकाल, दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बाक्त से बहुत स्वागत है, आपका अभार है और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, एक छोड़ा सा आप से निवेदन ह होगी, जिन परिशानियों के बारे में आप कभी सोचते नहीं हैं, लेकिन फिर भी वो परिशानिया खड़ी हो जाती है, मन में अशान्ती होती है, जीवन में जो भविश है, वो अस्थिर सा लगता है कि भविश में कैसे क्या होगा, जीवन किस तरह से कटेगा, और जाने क इतने सारे परश्णी जो मन में उठते हैं, उन सभी का हल एक ही है, जो आपको समझना चाहिए, बस एक काम, जो काम आपको करना है, मंत्र जब, आप कोई भी एक मंत्र ले ले, चाहे राम का ले ले, करशने का ले ले, शिव जी का ले ले, या आपके दूबी इस्ट देवीद है, तब तक आप करें, उससे आपके इर्दिगर का जो ओरा है, उस मंत्र में हो जाएगा, और वो ओरा जब मंत्र में होगा, तो आपके साथ सब कुछ चीजे बड़ी सकारात्मक और पोजिटिव होगी, अब आप कहेंगे कि उसका कैसे प्रभाव और काम होगा, पहली बात आप मंत्र का जाप कर ही नहीं पाएंगे, आपका मन बटक जाएगा, तो अगर आप बार बार जब करते रहेंगे, तो आपका जो मन है, वो इस्तिरता की ओर जाएगा, मन इस्तिर होने की ओर जुपत है, उसे मिलेगा, बड़ा कटीन है, लेकिन दीरे दीरे अभ्यास करने स आप उस और आगे बढ़ पाएंगे, जब आप इस चीज़ को करेंगे, तो मन में कलित ख्याल भी आएंगे, मन कहीं दूर दूसरी यगा पर भटकेगा भी, चीज़े जो हैं वो आपको बड़ा निगटिव कर सकती हैं, और ये चीज़े सुरुआती पहले पढ़ाओ पर य लोग इसका जरूर माने या अगर कोई आपके इर्दिगिर्दा आसपास को ऐसा है, तो उसे मंतर जब का जरूर आप सजेशन दे कि आप मंतर का जब करें, कोई भी मंतर हो सकता है, महामरतिय लिले, घायतिरी मंतर लिले या इश्वर का कोई भी नाम जो नाम आपको लेना चाहिए, तीसरी बात है कि अब आप इसे दूसरे पर जब जाएंगे तो आपके इर्दिगिर्दा बड़ा सकारत मत महोल हो जाएगा, आपके मन में जो इच्छा है वो खत्म हो जाएगी, आपको शान्ती मिलेगी और आपके मन में जो विचार आएंगे, उन विचारों पर अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों साथ शेयर जरूर करें, कमेंट तो पर आए लिए, जैसरी महांकार, जैसरी महांकार